दुनिया भर में कहर बरपाने वाला कोरोना के लिए जिम्मेदार चीन अब इसकी आड़ में कमाई करने में जुट गया है। मदद के नाम पर दूसरे देशों को चिकित्सा सामग्री और उपकरण बेचकर वह भारी मुनाफा कमा रहा है। विडंबना की बात है कि अमेरिका जैसी महाशक्ति भी इस समय उसकी आपूर्ति की मोहताज है। भारत की भी यही स्थिति है। दुनिया के कई कमजोर देश तो पूरी तरह उसके रहमोकरम पर है। चीन की इस कुटिल चाल को विशेषज्ञों ने भांप लिया है। इन लोगों ने दुनिया को आगाह किया है कि अपनी धमकी बनाए रखने के लिए चीन कमजोर देशों को मीडिया के तेवर कुंद करने का विचार भी दे रहा है। तो दोस्तों इस वीडियो को पूरा जरूर देखें, क्योंकि इस वीडियो में मैंने चीन की कूटनीति और वैश्विक महाशक्ति बनने के लिए चीन क्या-क्या हथकंडे अपना रहा है और उन पर रिसर्चर का क्या कहना है, उन सभी बातों के बारे में बताया गया है। और एक गुजारिश भी है आपसे कि इस वीडियो को लाइक एवं इस चैनल को सब्सक्राइब जरूर कर लें। मनीला स्थित अकादमी रिसर्च जावद हेडेरियन ने एशियाई टाइम्स में प्रकाशित अपने लेख में लिखा है कि दुनिया जहां कोरोना संकट पर काबू पाने के लिए जी जान से जूझ रही है, वहीं चीन इसकी आड़ में मुनाफा कमाने में जुट गया है। पिछले कुछ दिनों में चीन ने अपनी सैन्य गतिविधियां भी बढ़ा दी है। उन्होंने लिखा है कि चीन कोरोना के कहर अपने ढंग से बयां करने के लिए कई स्तर से काम कर रहा है। उनके अनुसार चीन के कई शीर्ष अधिकारी मानते हैं कि कोरोना वायरस चीन की सेना ने फैलाया है। कोरोना संकट के समय भी चीन दक्षिणी सागर में अपनी सामरिक और आर्थिक धमकी कायम रखने में जुटा रहा है। चीन ने उत्तरी क्षेत्र के समुद्र में हाल ही में प्राकृतिक गैस का भंडार खोज निकालने की घोषणा की है। चीन ने यह कामयाबी ऐसे समय पाई है जब बाकी देश अपने सभी संसाधनों का इस्तेमाल बीमारी से निपटने में कर रहे हैं। कोरोना से तबाह हो रहे देश अमेरिका ने मेडिकल आपूर्ति सुनिश्चित करने के लिए डिफेंस प्रोडक्शन कानून लागू किया है। वहीं चीन के पड़ोसी मुल्कों मलेशिया और फिलीपींस में लॉकडाउन लागू किया गया है। कोरोना वायरस संकट के समय चीन खुद को जिम्मेदार वैश्विक नेता साबित करने की आड़ में दुनिया का चौधरी बनने की कोशिश में जुटा है और मेडिकल सप्लाई की मदद से चीन फायदा लेना चाहता है। इंटरनेशनल रिपब्लिकन इंस्टीट्यूट के वरिष्ठ सलाहकार डेविड सुलमाइक ने वार ऑन the rocks में लिखा है कि कोरोना से बुरी तरह प्रभावित देशों को मेडिकल सप्लाई की मदद करके चीन के नेता ठोस फायदा लेना चाहते हैं। वे वैश्विक परिदृश्य को अपनी सुविधा और लाभ के हिसाब से बदलना चाहते हैं। चीन की शर्तें मानने का दबाव कमजोर लोकतंत्र वाले देशों को मास्क, दवा, वेंटिलेटर चीन सप्लाई कर रहा है, जिसमें कुछ ठीक से काम भी नहीं करते। सप्लाई के साथ इन देशों पर चीन की शर्तें मानने का दबाव भी शामिल है। जो देश अभी तक अपने यहाँ 5G mobile सेवा में चीनी कंपनी हुआवे का विरोध कर रहे हैं, वे भी दबाव में हैं एवं अपने आलोचकों का मुंह बंद करने के लिए कुख्यात चीन मदद की आड़ में कमजोर लोकतंत्र वाले देशों में सूचना पर नियंत्रण रखने वाला अपना मॉडल भी थोपना चाह रहा है। उल्लेखनीय है कि चीन ने 2003 में सार्स फैलने पर खुद पर तोहमत लगने पर मीडिया और मामले की पैरवी कर रहे समूहों का मुंह बंद कर दिया था। इसी तरह इस बार COVID-19 की जानकारी देने वाले को भी यही सब भुगतना पड़ा।
चीन इस समय कंबोडिया, सर्बिया और युगांडा जैसे देशों के जनमत को अपने हिसाब से प्रभावित करने और पत्रकार और सिविल सोसाइटी को नियंत्रण करने और उनकी निगरानी के हथकंडे सिखा रहा है। उन्होंने लेख में लिखा है कि अमेरिका और उसके सहयोगी देशों को विश्व में अपना वर्चस्व स्थापित करने के लिए चीन की कुटिल चालों का विरोध करते रहना होगा। अमेरिका के न्यूयॉर्क प्रांत के गवर्नर एडम कुओमो का भी मानना है कि दुनिया भर में कोरोना के प्रकोप के लिए जिम्मेदार चीन अब इसकी आड़ में कमाई कर रहा है। मास्क, दवा और वेंटिलेटर महंगे दाम पर बेचकर वह मनमाना मुनाफा ले रहा है। अफसोस तो इस बात का है कि अमेरिका जैसी महाशक्ति उस पर निर्भर है। अमेरिका में कोरोना संकट के दौरान चिकित्सा सामग्री और उपकरण का टोटा पड़ने से हालत भयानक है। भारत द्वारा कुछ दवाओं के निर्यात पर पाबंदी लगाने से भी अमेरिका को दिक्कत हुई है। भारत हर साल अमेरिका को करीब 5.35 अरब डॉलर की दवाएं भेजता है। लुइसियाना के गवर्नर जॉन बेल एडवर्ड ने बताया कि इस संकट काल में अमेरिका में वेंटिलेटर के दाम दुगने तक हो गए हैं। उन्होंने कहा कि देश में बीते 35 साल में उद्योगों को दूसरे देश में ले जाने की नीति के कारण आज अमेरिका को चीन के सामने लाचार होना पड़ रहा है। उन्होंने कहा कि इस संकट से उबरने के बाद हो सकता है देश में सभी लोग राष्ट्रपति की अमेरिका फर्स्ट की नीति पर सहमत हो जाए। उल्लेखनीय है, ट्रंप ने मौजूदा संकट के लिए चीन से मेडिकल सप्लाई मंगाने के लिए आनन फानन में इक्यावन उड़ानों की घोषणा की है। रूस के एक संगठन ने भी अपने खर्चे पर अमेरिका को मेडिकल सप्लाई भेजी है। गरीब देशों की मदद करने वाले संयुक्त राष्ट्र न्यूयॉर्क शहर के लिए मास्क की खेप भी भेजी है। इस मामले में White House trade and manufacturing policy के निदेशक पीटर नवारो ने हमें चेताया है कि हम लोग मेडिकल सप्लाई पर खतरनाक स्तर तक दूसरे देशों पर निर्भर हैं। पेनिसिलिन, मास्क और वेंटिलेटर जैसी चीज़ें के लिए आज हम दूसरे देशों के मुंह ताकते हैं। शायद पाँच साल पहले अमेरिकी विशेषज्ञ माइकल पिल्सबरी ने अपनी अति चर्चित किताब द हंड्रेड ईयर मैराथन में आशंका जताई थी कि 2050 में कम्युनिस्ट पार्टी ने शासन के 100 साल पूरे होने तक चीन अमेरिका को पीछे छोड़ महाशक्ति बनने की रणनीति पर चल रहा है। लगता है कोरोना ने इस प्रक्रिया को तेज कर दिया है। कोरोना के इस संभावित परिणाम से भारत भी अछूता नहीं रह पाएगा।